बच्चो आज आपको कराएंगे चाप्टर थर्टीन का सेकेंड पार्ट रबड की आत्म कथा इसका फर्स्ट पार्ट हमने आखो पहले एक प्लेन किया था फर्स्ट वीडियो में आज हम आपको इसको सेकेंड पार्ट आपका एक्स्प्लेंड करेंगे तुम ने देखा होगा डॉक्टर आप्रेशन करते हुए बड़े जख्मों पर पट्टी करते हुए मुझसे बने दस्ताने पहनते हैं और उनके हाथों को सुरच्छित रखता हूं तो जो डक्टर अप्रिसन थेटर में अप्रेशन करते हैं उसमें वे दस्ताने पहनते हैं वो दस्ताने वो दस्ताने रबड से बने होते हैं बिजली का काम करने वाले भी मुझसे बने दस्ताने पहन कर काम करते हैं एंसे इन्हें बिजली का जटका नहीं लगता साइकिल, स्कूटर, कार, बस, ट्रक सबके पहियों में जो टायर ट्यूब पढ़ते हैं वो किसे बनते हैं रबड से मुझसे बने ट्यूब को कमर में बांध कर लोग तैरना भी सीथते हैं अब तो तुम जान ही गए होगे कि मैं कौन हूँ मैं हूँ रबड क्या तुम जानते हो? मुझसे यह रूप कैसे मिलता है? बचो यह जो आपको दस्तानी टायर ट्यूब यह बहुत सारी चीज़े जो आपको प्राप्त होती है वो कैसे मिलती है वास्तों में? मैं एक पेड के रश से बनता हूँ एक पेड होता है रबड उसी के पेड से यह मिलता है यह रश दूद की तरह होता है पेड के तने में पहले छोटे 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 कर दिये जाते हैं छेदों के नीचे टीम की छोटी छोटी बाल्टियां लटका दी जाती हैं छेदों में से दूर निकलता है उसे बाल्टियों में इकठा कर लिया जाता है इस दूद को पानी में डाल कर उबाला जाता है मसीनों से इसे सुखाया जाता है फिर कार खाने में मुझे चादरों के रूप में बदल दिया जाता है इनी चादरों से दस्ताने, जुगते, बरसाती, टायर ट्यूप आधी सामान बनाये जाते हैं रुको रुको, प्लास्टिक भी तो तुम ही हो ना, रिवान ने पूछा नहीं, नहीं मुझे प्लास्टिक मत कहना वह तो मेरा बनावटी रूप है, विज्ञान का करिश्मा नकली, उसे तो बचकर ही रहना रियान ने रबर को हाथ में ले लिया, उसे इधर उधर घुमाया कुछ सोचते हुए मुस्कराया, फिर बोला, रबर महराज, आप मिलते कहा हो आपने अपना पता तो बताया ही नहीं रबर ने ठहांका लगाया, हाँ हाँ, मैं अपना पता बताना तो भूल ही गया मेरे पेर दक्षिर भारत के दक्षडी भाग में असम त्रिपुरा राज्यों में पाये जाते हैं वहाँ घूमने जाओ, तो मेरे बगीचों में जरूर जाना तो सबी रच्चे इस पार्ट को पढ़ेंगे रबर दक्षिर भारत में असम त्रिपुरा राज्यों में पाये जाते हैं ने रबर के बगीचे, यहाँ रबर के पेंड होते हैं उसके नीचे बाल्टी लटका दी जाती है तो जब बाल्टी दीरे रस भर जाता है उन बाल्टियों को उतार लिया जाता है और उनको कारखानों में भीज़ दिया जाता है चलो इसको भी देखते हैं रबड में मिटाने का गुल पता हाला कि जो से प्रिष्टली ने लगाया था लेकिन एरेजर की अभिस्कार का श्रे एक गेटिंगी एक ब्रिटिस इंजीनियर एडवर्ड नेरने को जाना जाता है एडवर्ड नेरने में एरेजर का अभिस्कार किया था और रवर्ड में मिटाने का गुल का पता जो सिर्फ प्रिष्टली ने लगाया था ओके तो आप इनको भी समझने चलिए इसके बाद रवर्ड हमारे लिए कितना उप्योगी है यह भी आप समझे तो बच्चो इस चैप्टर से हम लोगों ने ये जाना कि रवर्ड से क्या क्या बनाया जाता है और रवर्ड कहां से प्राप्थ होता है कैसे प्राप्थ होता है ठीके रवर्ड का जो रूप होता है वो क्या होता है तो रवर्ड हमको कहां से मिलता है रक्षुन भारत के असम और तिप्राराज्यों में वहाँ पे रवड के बगीचे पाए जाते हैं वहाँ पे रवड हमको पेड़ों से मिलता है ठीक है उसके बाद में कारखानों में भेज दिया जाता है फिर बहुत सारे इसके आईटम बनाए जाते हैं तो सभी बच्चे चैप्टर की रीडिंग करेंगे अच्छी से और समझेंगे इसके बाद में आडियो बना की हमें सेंट करेंगे ओके बाई बाई हेवे नाज जे ठीक केर